कभी आपने सोचा है कि ये चाय कब तक पहुँची कैसे? और इस धरती पर चाय पीने वाला पहला आदमी कौन था? और पहली बार चाय में दूध किसने मिलाया? ffreedom app की रिसर्च आपको बताएगी। नमस्कार दोस्तों, आज से हम एक खास शो शुरू करने जा रहे हैं, ffreedom app रिसर्च प्रेजेंट्स कहानी हमारी थाली के हर व्यंजन की। तो दोस्तों, सबसे पहले शुरुआत करते हैं tea यानी कि चाय की कहानी के साथ। बस आप ffreedom Farming चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप कोई भी एपिसोड मिस ना करें। और मैं हूँ आपके साथ कुमार पवन। दोस्तों, हमारी सुबह की शुरुआत होती है चाय के साथ। इतने साल से हम चाय का लुत्फ उठा रहे हैं, चाय पी रहे हैं, लेकिन हम में से ज़्यादातर लोग ये नहीं जानते कि चाय दुनिया में पहली बार कहाँ पर उगी थी और पहली बार ये किसने सोचा था कि चाय को इस तरह से पिया जाए। चाय हमारी ज़िंदगी की ज़रूरत कैसे बन गई और चाय में दूध मिलाने का आइडिया है वो किसका था पहली बार। इन सब दिलचस्प सवालों का जवाब हम आपको देंगे इस शो में। तो सबसे पहले बताते हैं आपको दुनिया में चाय का स्वाद चखने वाला पहला आदमी कौन था। दोस्तों, चाय पीने वाला पहला आदमी जब चीन का था, तो अब आपके मन में ये सवाल ये होगा कि चाय चीन से भारत पहुँची कैसे और वो कौन महाशय थे जो चाय को भारत लेकर आए। तो आपको ये दिलचस्प राज भी बताते हैं। दोस्तों, क्या आपको ये पता है कि चाय में दूध मिलाकर पिया जा सकता है? ये खोज किसने की? बड़ा दिलचस्प सवाल है और बड़ा ही मुश्किल जवाब भी, लेकिन हमारे पास इसका जवाब है, हम आपको बताते हैं। दोस्तों, ये बात करीब 5000 साल पुरानी है, जब चीन के एक राजा शेनोन होते थे। सत्ताईस सौ सैंतीस बीसी का वो दौर था जब राजा उबालकर पानी पिया करते थे। वो राजा पानी को इसलिए उबालते थे ताकि पानी पूरी तरह से साफ हो जाए और उनको कोई बीमारी ना हो। जो चीन के किंग थे शनोन, एक बार उनके नौकर पानी को उबाल रहे थे। इसी दौरान जंगल में जो झाड़ियाँ उगी हुई थी वहाँ पर चाय के पौधे भी थे। हवा चल रही थी, पानी उबल रहा था चूल्हे पर। इसी दौरान कुछ चाय की झाड़ियों के पत्ते आकर उस उबलते हुए पानी में गिर गए और उबल रहे पानी का रंग है वो थोड़ा मटमैला हो गया, थोड़ा सा कालापन वाला हो गया। जब राजा के नौकर ने ये बात अपने किंग शेनोन को बताई तो शेनोन ने इस पानी को चखने का फैसला किया। जब किंग शेनोन ने वो चाय की पत्तियों वाला पानी पिया तो उसका स्वाद कड़वा लगा।
लेकिन राजा ने वो पानी पी लिया। इसके बाद उनको थोड़ी सी ताजगी महसूस हुई और ये ताजगी जब महसूस हुई तो राजा को लगा कि ये कोई ऐसी जड़ी बूटी है जो हमें रिफ्रेश करती है, ताजगी देती है। और इसी के साथ चाय पीने का सिलसिला भी शुरू हो गया। जो किंग शेनॉन है चीन के, उनको ये क्रेडिट जाता है कि पहली बार उन्होंने चाय पी थी और ये चाय पानी में उबले हुए पत्तों के तौर पर उन्होंने पी थी। तो चाय का पहला स्वाद है वो चखने का श्रेय जाता है चाइना के एम्परर शेनॉन को। सत्ताईस बीसी का ये वक्त था। और दोस्तों, जो चाय की कहानी है ये आपको बता दें कि चाय जो है वो करीब 2700 बीसी यानी कि 2700 बीसी का बिफोर क्राइस्ट का दौर था। उस वक्त चाइना में इसकी खोज हुई थी, पता चला था कि चाय जैसी कोई चीज़ है जो ऐसा प्लांट उगता है। और इसके बाद लोगों ने इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। जब 2700 बीसी में इसका पता चला, आज से 5000 साल पुरानी बात है, तो इस लिहाज से चाय पीने का जो दौर शुरू हुआ, कल्चर शुरू हुआ, वो कब शुरू हुआ वो आपको बताते हैं। और चाय पीने का चलन है वो चीन के एम्परर शेनन के बाद शुरू हुआ, क्योंकि शेनन ने पानी उबालकर चाय की पत्तियों को उनके साथ उबालकर पीना शुरू किया। इसके बाद चाय का चलन शुरू हुआ था और उसके बाद धीरे-धीरे अगले 200-300 साल में चीन के लोगों ने चाय पीना शुरू कर दिया। और बाद में ये सिलसिला चीन से निकलकर यूरोप, अमेरिका तक पहुंचा और उसके बाद चाय है वो दूसरे देशों में, दूसरे हिस्सों तक पहुंची थी। तो पहला जो चाय पीने वाला आदमी था वो चाइना के एम्परर शेनॉन थे और सत्ताईस बीसी का ये दौर था, यानी कि आज से करीब 5000 साल पहले ये चाय पी गई थी। दोस्तों, चीन से जब चाय भारत आई तो इसकी कहानी बड़ी दिलचस्प है। और चाय को चीन से भारत लाने वाले व्यक्ति की बात करें तो उनका नाम है रॉबर्ट फॉर्चून। रॉबर्ट फॉर्चून ही वो व्यक्ति थे, वो महाशय थे जो चाय को चीन से भारत लेकर आए। और ये दौर था एटीन्थ ट्वेंटीज, यानी कि 1820 के दशक का ये दौर था जब चाय को भारत लाया गया चीन से। दोस्तों, Robert Fortune Royal Horticulture Society of London के लिए काम करते थे और करीब ढाई साल तक उन्होंने चीन में रहकर चाय पर रिसर्च की थी। इसके बाद जब वो भारत लौटे तो अपने साथ चाय को लेकर लौटे थे और यही वो दौर था जब चाय की भारत में एंट्री हुई और पहली बार भारत में चाय लाने का क्रेडिट रॉबर्ट फॉर्चून को जाता है। और इसके बाद अंग्रेजों ने विधिवत तौर भारत में चाय की खेती शुरू कर दी और सबसे पहले खेती की शुरुआत हुई थी भारत में आसाम से। और आसाम की सिंगफो ट्राइब है, उसके साथ मिलकर अंग्रेजों ने भारत में चाय उगाना शुरू किया और उसके बाद अंग्रेजों ने इस ट्राइब के साथ मिलकर चाय की खेती को आगे बढ़ाना शुरू कर दिया। बताते हैं कि भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड बेंटिक ने 1834 में चाय की परंपरा भारत में शुरू की। एक्सपर्ट के सुझाव पर अठारह में असम के चबुआ में भारत का पहला चाय बागान स्थापित किया गया और तीन साल बाद 1840 में अंग्रेजों ने असम टी कंपनी स्थापित की। इसके बाद चाय का व्यावसायिक उत्पादन शुरू हुआ। 1850 के दशक में भारतीय चाय उद्योग का तेजी से विस्तार हुआ। 50-60 साल में असम दुनिया का सबसे ज्यादा चाय उत्पादन करने वाला इलाका बन गया, यानी कि जो टॉप प्रोड्यूसर है उनमें उसका नंबर आया। चाय की खेती के लिए गर्म आर्द्र जलवायु सबसे उत्तम होती है और तापमान 30 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस का मुफीद रहता है, जो कि असम में है। दोस्तों, जब भारत में चाय की खेती शुरू हो गई, उसके बाद 19वीं सदी की शुरुआत में और 20वीं सदी के आखिर तक चाय लगभग दूसरे कई देशों में उगना शुरू हो गई थी, वहां तक फैल चुकी थी। रशिया का जॉर्जिया इलाका है, वहां पर चाय उगाया जाना शुरू हो गया। इसी तरह से सुमात्रा में भी चाय उगनी शुरू हो गई। ईरान तक ये चाय पहुंच गई थी। जो नॉन एशियन कंट्रीज है, जैसे Natal, Malawi, Uganda, Kenya, Congo, Tanzania और मोजाम्बिक जो अफ्रीकन देश है, वहां तक चाय पहुंच चुकी थी। अर्जेंटीना, ब्राजील और पेरू में भी चाय उगाना शुरू हो चुका था 20वीं सदी की शुरुआत तक। दक्षिण अमेरिका और क्वींसलैंड, ऑस्ट्रेलिया में भी चाय की खेती शुरू हो गई थी। तो जो अंग्रेज रॉबर्ट फॉर्चून चाय भारत लेकर आए थे, वो भारत से निकलकर पूरी दुनिया में फैल गई थी। दोस्तों, चाय में दूध मिलाने का क्रेडिट है, श्रेय है, वो जाता है French lady Madame de la Sabrila को। मादाम डी ला सेब्रिला ने पहली बार चाय में दूध मिलाया था। फ्रेंच सोसाइटी के वो एक प्रतिष्ठित महिला थी जिन्होंने पहली बार चाय का खारापन दूर करने के लिए उसमें दूध मिलाया था। और ये बात करीब 1680 के दौर की है, जब चाय दी जाती थी लोगों को ब्लैक टी के तौर पर, पानी में उबालकर पत्तियों को सीधा चाय परोसी जाती थी। कुछ लोग उसमें शुगर मिलाते थे मीठापन बढ़ाने के लिए। तो इसी दौरान जो मादाम डी ला सेब्रिला थी, उन्होंने चाय में दूध मिलाया और उसके बाद उनका ये प्रोडक्ट है वो लोगों को बहुत पसंद आया और मादाम डी ला सेब्रिले ने अपना पेरिस सैलून है उसमें पहली बार चाय को दूध के साथ पेश किया था। और ये एक बड़ी क्रांति थी चाय के लिहाज से, और चाय में दूध मिलाकर उसके बाद लोगों ने पीना शुरू कर दिया। और फ्रेंच महिला की इस खोज को अंग्रेजों ने हाथों हाथ अपनाया। इंग्लैंड के जो लोग थे, इसके बाद अंग्रेजों ने चाय में दूध मिलाकर पीना शुरू कर दिया। दोस्तों, फ्रेंच लोगों की दूध वाली चाय है वो अंग्रेजों को बहुत पसंद आई और उसके बाद जब अंग्रेज ये चाय भारत लेकर आए तो भारत के लोगों को दूध वैसे ही बहुत पसंद था, तो भारत के लोगों ने भी दूध वाली चाय को अपना लिया और आज दूध वाली चाय है वो हमारी ज़िंदगी का ऐसा हिस्सा बन गई है जिसके साथ हमारे दिन की शुरुआत होती है और हमारे दिन की बहुत बड़ी ज़रूरत बन गई है चाय। और उस पर भी खास बात यह कि दूध वाली चाय भारत के ज़्यादातर लोग पीते हैं। चाय में कैफीन होता है जो हमें इसकी तलब महसूस करवाता है। जब हम दोस्तों चाय पीते हैं तो इसका कैफीन हमें एनर्जी देता है, हमें थोड़ा फ्रेश फील करवाता है, तरोताज़ा महसूस करवाता है और इसी कारण हमारा शरीर बार-बार चाय की डिमांड करता है। इसके अलावा चाय का कलर, इसका फ्लेवर और अरोमा ऐसा होता है जो हमारे दिमाग को बार-बार ये रिमाइंड कराता है कि आप चाय पिएं। दोस्तों साइंटिस्ट बताते हैं कि चाय की जो ताज़ा पत्तियां होती है उसमें चार प्रतिशत कैफीन होता है। जो उनका कुल वजन होता है उसका चार परसेंट है वो कैफीन की मात्रा चाय की पत्तियों में होती है। अगर आप एक कप चाय पीते हैं तो उसमें करीब साठ से लेकर नब्बे मिलीग्राम तक कैफीन होता है। यही वो कारण है जिसके वजह से हमें चाय की तलब महसूस होती है और कैफीन की वजह से चाय पीने के बाद हमें ताजगी महसूस होती है। दोस्तों शुरुआत में लोगों ने ताजगी महसूस करने के लिए चाय पीना शुरू किया था, लेकिन इसका स्वाद बहुत कड़वा होता था। इसके बाद लोगों ने इसमें शुगर मिलाना शुरू किया। उसके बावजूद ये काले रंग की चाय होती थी, ब्लैक टी जिसको कहते हैं। इसके बाद जब फ्रेंच लोगों ने इसमें दूध मिलाया और दूध मिलाने के बाद जब इसका रंग बदला, कुछ अच्छा हुआ, तो इसके बाद लोगों ने इसे दूध मिलाकर और शुगर के साथ पीना शुरू कर दिया और धीरे-धीरे चाय लोगों की ज़िंदगी का अहम हिस्सा बन गया, जिसके साथ दिन की शुरुआत होती है और लोग कई बार दिन में चाय पीना पसंद करते हैं। दोस्तों चाय के कई प्रकार हैं। चाय को अलग-अलग क्षेत्र में उगाने के कारण अलग-अलग नाम से जाना जाता है। जैसे चाइना में चाइनीज चाय, Ceylon tea, Japanese tea, Indonesian tea और अफ्रीकन टी। और कुछ जो छोटे जिले हैं, छोटी जगह हैं जहां पर एक खास तरह का क्लाइमेट है, खास तरह की चाय उगाई जाती है, इसका जब जिक्र आता है तो सबसे पहले नाम आता है दार्जिलिंग का। दार्जिलिंग यानी कि आसाम का इलाका, जहां पर एक खास तरह की चाय उगती है जिसका स्वाद बहुत अलग होता है और इसकी क्वालिटी बहुत हाई होती है। इसी तरह से नीलगिरीज की पहाड़ी में यानी कि नीलगिरी की पहाड़ियों में जो चाय उगती है वो भी एक खास तरह की चाय मानी जाती है। इसका स्वाद अलग होता है, इनकी खुशबू अलग होती है और इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। इसी तरह से युवा और डिम्बुला दो ऐसे इलाके हैं श्रीलंका के, वहाँ की चाय को भी अलग से जाना जाता है। चाइना के दो इलाके हैं कीमून और चिमेन, यहाँ पर भी चाय को अलग नाम से जाना जाता है, यहाँ की चाय को भी अलग तरह से पहचान मिली हुई है। इसी तरह से जापान के अन्हेई प्रोविंस की चाय है वो भी बहुत खास है और एनशु इलाका है जापान का, वहाँ की चाय को भी एक अलग दर्जे की चाय मानी जाती है।
तो दोस्तों, चाय को इलाके के हिसाब से एक अलग पहचान दी गई है। चाइना की चाय, सिलोन की चाय, जापान की चाय, इंडोनेशिया की चाय, अफ्रीका की चाय और भारत में दार्जिलिंग की चाय, नीलगिरी की पहाड़ियों की चाय। और श्रीलंका की बात करें तो वहाँ के उवा और दिम्बुला की चाय अलग अलग मानी जाती है। इसी तरह से चाइना के चीमेन इलाके की किमून tea बहुत खास मानी गई है और इसी तरह से जापान के अनहेई और इंचू इलाके की चाय को भी बेहद खास माना गया है। दोस्तों, चाय की एक अलग कैटेगरी मानी जाती है उसकी पत्तियों के साइज के हिसाब से। कुछ चाय की पत्तियाँ ऐसी होती है वैरायटीज जिनकी पत्तियाँ बड़ी होती हैं, गोल होती हैं, लंबी होती हैं, उनको बहुत बेहतर माना जाता है स्वाद के लिहाज से। और कुछ चाय की पत्तियाँ ऐसी होती हैं जो साइज में छोटी होती हैं लेकिन वो बहुत कड़क चाय होती है, तेज़ चाय होती है। तो भारत में कड़क चाय पीना लोग पसंद करते हैं। इसी तरह से दुनिया में बहुत सारे इलाके हैं जहाँ के लोग कड़क चाय पीना पसंद करते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो थोड़ा सा सॉफ्ट चाय पीना पसंद करते हैं जिसमें खुशबू हो, अरोमा हो, स्वाद हो और एक डिफरेंट फ्लेवर उनको महसूस हो। तो ऐसी चाय में दार्जिलिंग की चाय मानी जाती है, इसी तरह से नीलगिरीज की चाय मानी जाती है। और कुछ चाय के इलाके हैं जहाँ पर कड़क चाय उगाई जाती है, तो कड़क चाय पीने वाले अपने हिसाब से चाय का चुनाव करते हैं और जो स्वाद वाली चाय पीना चाहते हैं वो अपने हिसाब से चाय का चयन करते हैं। तो ये बहुत अहम बात है कि क्लासिफिकेशन चाय का है वो लोगों के लिए अलग-अलग पसंद का आधार बनता है। तो दोस्तों, दुनिया में बहुत प्रकार की चाय है, लेकिन ये खास इलाकों में उगती है चाय, इसके लिए खास तरह का क्लाइमेट चाहिए, इसलिए बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ इसमें है क्योंकि दुनिया में अलग-अलग तरह से उगती है, लेकिन इसका दायरा बहुत सीमित है। तो भारत में चाय का उत्पादन बड़े पैमाने पर होता है। असम नंबर वन है चाय उत्पादन में। तो दोस्तों, चाय में दूध मिलाने का क्रेडिट है वो फ्रेंच लोगों को जाता है। पहली बार चाय में दूध फ्रेंच लोगों ने मिलाया था। अब आपको बताते हैं कि एक और दिलचस्प बात जो है कि हम चाय आखिर पीते क्यों हैं, हमें इसकी इतनी तलब क्यों महसूस होती है, आखिर ऐसा क्या है इस चाय में। तो दोस्तों, चाय का कैफीन तत्व वो है जो चाय की तलब हमें महसूस करवाता है। तो अब आपको बताते हैं कि चाय होती कितने प्रकार की है, अलग-अलग चाय को किस नाम से जाना जाता है, उनकी खासियत क्या है, क्या हर चाय का जायका है वो अलग है और लोगों के लिहाज से चाय के प्रकार कितने हैं और उसके मायने क्या है। तो दोस्तों, ये थी चाय की दिलचस्प कहानी। फिर लेकर आएँगे आपके लिए हमारी थाली के किसी खास व्यंजन की स्टोरी। इन कहानियों को जानने के लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए ffreedom Farming Hindi चैनल, साथ ही ffreedom app भी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर आप क्लिक करिए, ffreedom app आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा। ffreedom app पर मौजूद 834 से ज़्यादा कोर्सेज हैं, वो आपकी ज़िंदगी बदल देंगे। तो देर किस बात की, आप डाउनलोड कर लीजिए ffreedom app.
दोस्तों, आप इस वीडियो को देखने के बाद हमें बताइएगा कि आपके इलाके में किस तरह की चाय पी जाती है। क्या आपके इलाके में लोग दूध वाली चाय पीते हैं या ब्लैक टी ज़्यादा पसंद करते हैं, या फिर आपके इलाके के लोग greentea के शौकीन हैं? किस तरह की चाय आपके इलाके में ज़्यादा चलती है? और कई जगह ऐसी भी होती है दोस्तों जहां पर चाय की दुकानें बड़ी मशहूर होती हैं, दूर-दूर से लोग वहां पर चाय पीने आते हैं। तो आप अपने इलाके की मशहूर चाय की दुकान के बारे में हमें ज़रूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दीजिएगा, हमें इसका इंतज़ार रहेगा। तो इस वीडियो को आप लाइक और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि ये चाय की दिलचस्प स्टोरी आपके दोस्त भी देखेंगे तो बहुत खुश होंगे। आप दीजिए इजाज़त, नमस्कार।